हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं law gyan चैनल। मैं हूं सुप्रिय मणि शुक्ल। आज से हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो सीरीज में छोटे छोटे टॉपिक जो Crpc, CPC, evidence, IPC और भी constitution और भी जो सब्जेक्ट्स हैं उनके जो टॉपिक्स हैं वो उनको हम डिस्कस करेंगे। एक एक टॉपिक प्री मेंस और इंटरव्यू तीनों की तैयारी करते हुए चलेंगे। और टॉपिक जो होगा वो आपको केवल एक एग्ज़ाम की तैयारी नहीं करेगा बल्कि हर स्टेज पे आपको मदद करेगा। और मैं कोशिश करूँगा ऐसे टॉपिक आपको यहाँ डिस्कस करूँ जो आपके लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल हों। तो आज पहले इस वीडियो में ये Crpc का टॉपिक है जिसको आप इंग्लिश में कहते हैं फेयर ट्रायल, निष्पक्ष विचारण। ठीक है, आप हिंदी मीडियम के हैं, इंग्लिश मीडियम के हैं, आप इस वीडियो को देख सकते हैं। बहुत ज़्यादा कठिन शब्दों का इस्तेमाल नहीं हुआ है। हाँ, यहाँ पे मैं हिंदी में ही डिस्कस करता हूँ और हिंदी के ही नोट्स होते हैं। ठीक है, तो ये क्वेश्चन एक ऐसा क्वेश्चन होता है Crpc का, निष्पक्ष विचारण। निष्पक्ष विचारण की क्या अपेक्षाएं हैं जो आपको डायरेक्ट आपके बेयर एक्ट में या कहीं पे नहीं मिलेगा। इसके लिए या तो आपको बुक्स उठा के पढ़नी पड़ेंगी या फिर आप अपनी तरीके से इस टॉपिक को सभी प्रोविजंस को ध्यान में रख के कंसाइज करके तैयार कर सकते हैं। तो आइए देख लेते हैं निष्पक्ष विचारण क्या है, निष्पक्ष विचारण की क्या अपेक्षाएं हैं। तो निष्पक्ष विचारण इसकी कोई संविधिक परिभाषा नहीं है। विचारण निष्पक्ष विचारण कहा जाएगा यदि यह अन्य बातों के अतिरिक्त अभियुक्त को प्रभावी प्रतिरक्षा का अवसर या अधिकार प्रदान करता है। ठीक है, तो सबसे पहले तो यह कि निष्पक्ष विचारण की कोई संविधिक परिभाषा उपलब्ध नहीं है। संविधिक परिभाषा आप जानते हैं, संविधिक परिभाषा मतलब ऐसी परिभाषा उपलब्ध नहीं है जिसको विधि में दिया हो। जैसे अगर आपको अजमानती अपराध पढ़ना है या वारंट केस पढ़ना है तो इन सब की परिभाषा संविधि में दी गई है, विधि में दी गई है, तो इसकी कोई संविधिक परिभाषा नहीं है। विचारण निष्पक्ष विचारण कहा जाएगा यदि अन्य बातों के अतिरिक्त अभियुक्त को प्रभावी प्रतिरक्षा का अवसर या अधिकार प्रदान किया जाए। तो यहाँ सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट क्या हो गया, प्रभावी प्रतिरक्षा का अवसर या अधिकार, मतलब किसी को सेल्फ डिफेंस करने का अगर फेयर तरीके से मौका दिया जा रहा है तो वह फेयर ट्रायल के अंतर्गत आता है। फेयर ट्रायल में वह सबसे महत्वपूर्ण कारक हो जाता है। निष्पक्ष विचारण एक व्यापक शब्द है, यह न्याय की मूल भावना पर आधारित विचारण है। न्याय की मूल भावना, न्याय का उद्देश्य ही क्या होता है? न्याय का उद्देश्य होता है फेयर रूप से किसी को ये समझाना कि आपको पूरा तरीके से मौका दिया जा रहा है ट्रायल करने का। तो निष्पक्ष विचारण क्या है? फेयर न्याय का जो उद्देश्य है उसको कंप्लीट करता है। ठीक है, आगे बढ़ते इसमें वादी को भी अपना पक्ष रखने का पर्याप्त अवसर मिलना चाहिए। अब यहाँ पे हमने सबसे पहले ये पढ़ लिया कि अभियुक्त को प्रभावी प्रतिरक्षा मिलनी चाहिए, लेकिन यहाँ पे ये भी साथ में है कि इसमें वादी को भी पर्याप्त अवसर मिलना चाहिए।
तो फेयर ट्रायल में केवल प्रतिवादी नहीं बल्कि यहाँ पे आपको एक चीज़ और बता दो, हम Crpc पढ़ रहे हैं और Crpc में निष्पक्ष ट्रायल पढ़ रहे हैं, तो यहाँ अभियुक्त और वादी, अभियोजक इस तरीके के शब्दों का प्रयोग कर रहे हैं। अगर सीपीसी या अन्य विधियों के तहत देखेंगे तो वादी, प्रतिवादी और वो चीज़ें बदलती जाएंगी, वो आप बदल सकते हैं, ठीक है। तो अब दो पॉइंट हो गए आपके क्लियर। पहला कि अभियुक्त को पर्याप्त मौका मिलना चाहिए, दूसरा वादी या प्रतिवादी जो भी है उसको भी पर्याप्त मौका मिलना चाहिए। किसी के भी राइट्स का उल्लंघन नहीं होना चाहिए। अभियुक्त के संवैधानिक, वैधानिक अन्य अधिकारों को मान्यता देते हुए उन्हें प्रवर्तित करने हेतु संचालन, विचारण, निष्पक्ष विचारण होगा, ठीक है। प्रतिरक्षा का प्रभावी अधिकार, अब यहाँ पे मैंने इसको कंसाइज कर दिया है, एक ही स्क्रीनशॉट में आप देख सकते हैं कि क्या-क्या इसका मुख्य पॉइंट है। तो निष्पक्ष विचारण के कौन-कौन से मुख्य पॉइंट हैं? पहला, प्रतिरक्षा का प्रभावी अधिकार। क्या है? प्रतिरक्षा का प्रभावी अधिकार। प्रतिरक्षा का अधिकार किसको होगा? अभियुक्त को। तो अभियुक्त को प्रतिरक्षा का प्रभावी अधिकार है, ठीक है। अभियुक्त तथा वादी के लिए न्याय सुनिश्चित करना है, ठीक है। अभियुक्त के मूल अधिकार और विधिक अधिकारों को प्रभावित प्रवर्तित करना और विचारण को सुसंगत विधि और प्रक्रिया के अनुसार संचालित करना। तो अब यहाँ पे एक सिंपल भाषा में समझ लेते हैं। देखिए, सबसे पहले कि वादी को अपनी बात, जो पीड़ित या वादी है उसको अपनी बात कहने का मौका होना चाहिए। दूसरा, अभियुक्त को भी अपनी बात रखने का मौका होना चाहिए, प्रतिरक्षा करने का अवसर होना चाहिए। तीसरा, विचारण जो हो उसकी जो प्रक्रिया Crpc में दी गई है, अन्य किसी विधि में दी गई है, उसका पूरी तरीके से पालन होना चाहिए। और चौथा, अभियुक्त के और वादी के दोनों के मूल अधिकार तथा अन्य जो विधिक अधिकार हैं उनका प्रवर्तन भी होना चाहिए। ये निष्पक्ष विचारण के प्रमुख पॉइंट थे। तो अब, अब मेरी समझ से आपको निष्पक्ष विचारण समझ में आ गया होगा कि निष्पक्ष विचारण क्या होता है। आगे देखते हैं निष्पक्ष विचारण से क्या अपेक्षाएं हैं। निष्पक्ष विचारण की विधिक अपेक्षाएं किसी विनिर्दिष्ट उपबंध में एक स्थान पर नहीं है। निष्पक्ष विचारण की विधिक अपेक्षाएं विभिन्न उपबंधों में, मैंने आपको पहले ही बताया था जब मैं इस टॉपिक को शुरू कर रहा था कि एक ऐसा टॉपिक है जैसे आप ट्रायल पढ़ रहे हैं, समन ट्रायल आपने पढ़ा या आपने समरी ट्रायल पढ़ा, वहाँ आपको एक प्रोविजन मिल जाते हैं कि इतने से इतने तक इस ट्रायल के संबंध में बताया गया है। लेकिन निष्पक्ष विचारण में ऐसी कोई अपेक्षाएं नहीं है, निष्पक्ष विचारण में ऐसी कोई स्थिति नहीं है। आपको विभिन्न प्रोविजंस को मिला के इस बात को समझना होगा, बल्कि पूरी Crpc का अगर उद्देश्य भी मान लिया जाए तो न्याय करना है और न्याय एक निष्पक्ष विचारण की अवधारणा है, ठीक है। तो आप निष्पक्ष विचारण की क्या अपेक्षाएं हैं इसको देख लेते हैं। पहला है निष्पक्ष विचारण का संबंध अभियुक्त को मूल्यवान अधिकार प्रदान किए जाने से है। सर्वाधिक मूल्यवान अधिकार है प्रभावी प्रतिरक्षा का अधिकार। फिर से वही बात दोहराई गई है जो हमने परिभाषा में देखी थी कि प्रतिरक्षा का अधिकार जरूर होना चाहिए, अगर प्रतिरक्षा नहीं है तो वह निष्पक्ष विचार नहीं। देखिए होता क्या है, जब किसी पर कोई आरोप लगता है तो उस पर एक चीज़, एक तरीके से पूर्वा अनुमान या कहना चाहिए आपका जो पहले से आप मान लेते हैं कि हाँ ये हो सकता है कि आदमी गलत हो, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। अगर न्याय की बात आ रही है तो सबसे पहले यही चीज़ है कि जो सामने वाला व्यक्ति है जिस पर आरोप लगा है, सबसे पहले तो उसे निर्दोष माने, जो कि हमारी विधि का एक मूल सिद्धांत भी है, निर्दोषिता का सिद्धांत, उस पर हम लोग फिर कभी चर्चा करेंगे। लेकिन प्रतिरक्षा का अवसर पूरी तरीके से मिलना चाहिए। किसी भी व्यक्ति को प्रतिरक्षा का अवसर दिए बिना, जैसे मुंबई का केस हुआ था, मुंबई में जो आ, हमला हुआ था, मुंबई हमला, उसमें जो अटैकर पकड़े गए थे, अजमल कासिफ पकड़ा गया था, उस अजमल कसाब पकड़ा गया था, तो उसको भी प्रतिरक्षा का पूरा अवसर दिया गया था। यही फेयर ट्रायल है। और इस एग्जाम्पल को आप यहाँ पर लिख भी सकते हैं अपना आंसर देते समय। आगे देखते हैं, भारत में आपराधिक विचारण की विरोधी प्रणाली adversary system of criminal trial को अपनाया गया है। इसमें अभियोजक या परवादी अभियुक्त के विरुद्ध आपराधिक आक्षेपण करता है। वह अपने आक्षेप को सिद्ध करने के लिए सिद्ध वार्ता के कठोर दायित्व के अधीन होता है। तो अब इसको मैं यहाँ पे एकदम सिंपल शब्दों में आपको समझा देता हूँ कि भारत में आपराधिक विचारण की विरोधी प्रणाली अपनाई गई। जैसे कुछ सोवियत कंट्रीज हैं या फिर कुछ इधर की कंट्रीज हैं अरब की, इसमें क्या है, इसमें आरोप लगने पर आरोपी को सिद्ध करना होता है कि वह दोषी नहीं है, मतलब उस पर जो आरोप लगा है वो झूठा है। जबकि अपने यहाँ भी कुछ विधियाँ ऐसी हैं जिनमें यह सिद्ध करना पड़ता है कि यह आरोप झूठा है, है ना। लेकिन जैसे दहेज हत्या वाला मामला होता है उसमें ये सिद्ध करना पड़ता है। लेकिन जो कॉमन हमारे यहाँ जो अधिकतर विधियाँ हैं या ये अपवाद छोड़ दिए जाएँ तो सामान्य नियम ये है कि जो आरोप लगा रहा है उसे आरोप साबित करना होगा, और जब तक वह आरोप साबित नहीं कर देता तब तक उसको निर्दोष माना जाएगा, जो अभियुक्त है उसको निर्दोष माना जाएगा। तो यहाँ पे जो परवादी होता है उस पर सिद्ध वार्ता का दायित्व तो होता है। तीसरा है अभियुक्त निर्दोष प्रकल्पित किया जाएगा। मैं फिर से वही बात बता रहा हूँ जो अभी चीज दोहराता गया हूँ। अभियुक्त निर्दोष प्रकल्पित किया जाएगा। दोषिता या निर्दोषिता का निर्धारण सक्षम एवं स्वतंत्र न्यायिक अधिकारी द्वारा किया जाएगा। जब तक कि किसी व्यक्ति को दोषी न सिद्ध कर दिया जाए तब तक उसे निर्दोष माना जाएगा। यह है निर्दोषता की अवधारणा। निष्पक्ष विचारण के मुख्य पक्ष कौन कौन से हैं? अब इसमें क्या है, क्या ये तो हो गया निष्पक्ष विचारण क्या है और इससे हम क्या अपेक्षा करते हैं कि अभियुक्त को फेयर ट्रायल होना चाहिए, है ना, अभियुक्त को अपनी बात रखने का अवसर मिलना चाहिए, और सिद्ध वार्ता का दायित्व जो है वो किस पर है, वो परिवादी पर है या पीड़ित पर है, और क्या है। और इसमें एक चीज़ ये हम लोगों ने पढ़ी कि जो सिद्ध वार्ता का दायित्व है वो पीड़ित पर है और अभियुक्त जब तक कि दोषी ना सिद्ध हो जाए उसे निर्दोष माना जाएगी। तो अब यहाँ तक आपने समरी देख ली। अब हम देखते हैं निष्पक्ष विचारण जो ये ऑब्जेक्ट है ये क्या है, ये हमारा ऑब्जेक्ट, इसको हम पाएंगे कैसे। तो सबसे पहला पॉइंट है सक्षम और स्वतंत्र न्यायपालिका। मतलब निष्पक्ष विचारण के लिए जो सबसे पहली चीज़ है सक्षम और स्वतंत्र न्यायपालिका होनी चाहिए। अभी हम आगे देखेंगे, इन सबको विस्तार से देखेंगे जो पॉइंट अभी हम पढ़ रहे हैं। आरोपों का विचार मजिस्ट्रेट या न्यायाधीश द्वारा किया जाना चाहिए। मतलब जो आरोप विरचित किए जाते हैं वो किसके द्वारा लिखे जाने चाहिए? मजिस्ट्रेट या न्यायाधीश द्वारा। विधि द्वारा निर्धारित विचारण का स्थान, ट्रायल कहाँ पे होगा? ट्रायल उसी स्थान पर होगा जो विधि द्वारा निर्धारित है। ऐसा नहीं है कि अपने मन के अकॉर्डिंग ट्रायल चल रहा है, है ना, अपने मन के अकॉर्डिंग आरोप लिखे जा रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं है। उसकी पूरा प्रोसीजर है, उसका पालन होना चाहिए। सक्षम अधिवक्ता द्वारा प्रतिनिधित्व का अधिकार मिलना चाहिए। यहाँ पर ही बात आती है कि विधिक सहायता का अधिकार। मान लीजिए कोई किसी ऐसे व्यक्ति पर आरोप लगा है जो अपनी विधिक सहायता मतलब अपनी विधिक प्रतिरक्षा नहीं कर सकता, तो ऐसी स्थिति में विधिक सहायता का अधिकार भी आ जाता है। अभियुक्त को प्रदत्त मूल्यवान अधिकार जो है उनकी रक्षा होनी चाहिए। अब देख लेते हैं एक एक पॉइंट इसको विस्तार से। सबसे पहला हमने पढ़ा था सक्षम एवं निष्पक्ष न्यायपालिका। तो सक्षम और निष्पक्ष न्यायपालिका का तरीका क्या है? न्यायपालिका एवं कार्यपालिका का पृथक्करण। अब आप हमको कमेंट बॉक्स में बताइए कि न्यायपालिका और कार्यपालिका का पृथक्करण का प्रोविजन अपने constitution में कहाँ पे दिया गया। बहुत स्पष्ट प्रोविजन है और कई बार आपने पढ़ा होगा, उस आर्टिकल का नाम आपको लिख के कमेंट बॉक्स में बताना है। सुयोग्य व दक्ष न्यायाधीश होने चाहिए। मजिस्ट्रेट या न्यायाधीश की निष्पक्ष निर्णायक भूमिका होनी चाहिए। न्यायाधीश की व्यक्तिगत हितबद्धता का अभाव होना चाहिए। निष्पक्ष विचार हेतु मामले के स्थानांतरण की व्यवस्था होनी चाहिए। न्यायिक मूल्य के सुधार के लिए अपील, पुनरीक्षण या दूसरे विधिक उपचार होने चाहिए। न्यायाधीश या मजिस्ट्रेट द्वारा आरोपों का विरचन, तो ये पहले का पॉइंट हो गया। अब दूसरा पॉइंट देख लेते हैं। न्यायाधीश या मजिस्ट्रेट द्वारा आरोपों का विरचन, आरोपण की एक न्यायिक प्रकृति, आरोपण को एक न्यायिक कृत्य बनाया गया है। आरोप में सभी आवश्यक विवरणों के समावेश की अपेक्षा यह अभियुक्त को विषय का ज्ञान कराकर प्रभावी प्रतिरक्षा के अवसर का मूल आधार है। आरोप का न्यायाधीश द्वारा पढ़कर सुनाया जाना व समझाया जाना आवश्यक और अनिवार्य है। मतलब ऐसा नहीं है कि आरोप लिख दिए लेकिन उसको पढ़ के सुनाया नहीं या उसको समझाया नहीं। क्यों? क्योंकि जब तक किसी व्यक्ति को ये नहीं सुनाया जाएगा कि उस पर क्या-क्या आरोप लगे हैं, तब तक वह अपनी प्रभावी रूप से प्रतिरक्षा नहीं कर सकता, और प्रभावी प्रतिरक्षा नहीं होगी तो फिर FAIR TRIAL नहीं रह जाएगा। इसलिए आरोपों को पढ़कर सुनाया और समझाया जाना भी बहुत जरूरी है। दोषी होने के अभिभाग को स्वीकार करने या ना करने की न्यायिक विवेक की व्यवस्था, मतलब दोषी होने के अभिभाग को वह स्वीकार कर रहा है या न्याय नहीं कर रहा, ये उसके ऊपर होनी चाहिए। विधि द्वारा निर्धारित विचारण का स्थान, मनमानेपन के स्थान पर विचारण करने पर रोक है। विधि निर्धारित करती है कि विचारण का स्थान कौन सा होना चाहिए। विचारण के स्थान के मामले में विधि के उपबंध भी होने चाहिए। विचारण के स्थान के मामले में जो विधि के उपबंध है उनका पालन होना चाहिए। सक्षम अधिवक्ता द्वारा प्रतिनिधित्व, अभियोजन का प्रतिनिधित्व लोक अभियोजक द्वारा किए जाने की व्यवस्था है। मतलब जो अभियोजन कर रहा है, अभियोजन किया जा रहा है, उसका प्रतिनिधित्व कौन करेगा? लोक अभियोजक। जो सरकारी अभियोजक होगा वह उसका प्रतिनिधित्व करेगा। और अभियुक्त को निःशुल्क विधिक सहायता का अधिकार है। अगर वह अपनी प्रतिरक्षा करने में सक्षम नहीं है तो उसको निःशुल्क विधिक सहायता दी जाएगी। मतलब दोनों तरफ से ही सरकार एक्टिव रहेगी। अभियोजन जो पीड़ित है उसकी तरफ से तो सहायक अभियोजन अधिकारी या अभियोजन अधिकारी केस लड़ेगा, और अगर जो आरोपी है उसके पास अपनी प्रतिरक्षा का अधिकार नहीं, मतलब प्रतिरक्षा का आ, पैसा नहीं है जो प्रतिरक्षा में खर्च कर सके और अपना अधिवक्ता नियुक्त कर सके, तो ऐसी स्थिति में निःशुल्क विधिक सहायता का भी वो लाभ ले सकता है। अब यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ और बता दूं कि ये जो हम लोग पढ़ रहे हैं इसकी पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, जिसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है। वो आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करके इसकी पीडीएफ पा सकते हैं और वहाँ पे आपको लगातार इस चैनल पर जो भी वीडियो अपलोड होंगे उनकी जानकारी भी दी जाती है। अभियुक्त को प्रदत्त मूल्यवान अधिकार, आरोप जानने और समझाए जाने का अधिकार है। अभियुक्त को कौन कौन से अधिकार प्राप्त है, ये एक अलग क्वेश्चन भी आपको आ सकता है कि अभियुक्त को कौन कौन से अधिकार प्राप्त है, तो यहाँ पे हम शॉर्ट में देखेंगे, बाकी इस टॉपिक को भी अलग से किसी ना किसी वीडियो में डिस्कस कर लेंगे। तो अभियुक्त को प्रदत्त मूल्यवान अधिकार आरोप जानने और समझाए जाने का अधिकार है, मतलब आरोपों को जानने और समझाए जाने का अधिकार है अभियुक्त को। अभियुक्त की उपस्थिति में विचारण होगा, ये धारा 205 Crpc में है कि अभियुक्त की उपस्थिति में विचारण किया जाएगा। अभियुक्त की उपस्थिति में साक्ष्य लिया जाएगा, धारा 273। अभियोजन या प्रवादी के साक्ष्यों से प्रतिपरीक्षा करने का अधिकार, तो इस तरीके से अपनी प्रतिरक्षा में साक्ष्य प्रस्तुत करने का अधिकार भी अभियुक्त का अधिकार है। निर्दोष प्रकल्पित किए जाने का अधिकार, संदेह का लाभ उस दोष मुक्त पाने का अधिकार, मतलब अगर संदेह है दोषिता साबित करने में तो उस संदेह का लाभ कौन लेगा, उसका लाभ भी अभियुक्त को ही मिलेगा। पर सीमा अवधि के व्यतीत हो जाने पर अपराध का संज्ञान न लिए जाने का सामान्य नियम है ना, मतलब अगर परिसीमा अवधि जो धारा चार सौ अड़सठ में प्रोविजन है अगर वो बीत गई है तो फिर अपराध का संज्ञान नहीं लिया जाना चाहिए, और ये भी किसका अधिकार है, ये भी अभियुक्त का ही अधिकार है। उचित मामले में पूर्वानुमति के अधीन अभियोजन का अधिकार, उचित मामलों में पूर्वानुमति के अधीन है अभियोजन का अधिकार। जमानत संबंधी अधिकार भी अभियुक्त का अधिकार है, और विधि के अनुसार गिरफ्तारी का अधिकार, मतलब गिरफ्तारी के अधिकार में गिरफ्तार करने में क्या क्या उसे अधिकार प्राप्त होंगे, ये सभी उसके अधिकार हैं अभियुक्त के। आपराधिक विचारण की विरोधी प्रणाली, अब जो हमने अभी एक शब्द पढ़ा था आपराधिक विचारण की विरोधी प्रणाली, उसको यहाँ पर एक्सप्लेन किया गया है, तो ये देख लेते हैं। अभियोजक या प्रवादी दोषारोपण करेगा, उसके समर्थन में साक्ष्य देगा, न्यायालय आरोप विरचित करेगा, अभियुक्त को अभियोजक को आरोप सिद्ध करने होंगे, अभियुक्त के बचाव को प्रभावी अधिकार है, न्यायालय या मजिस्ट्रेट निष्पक्ष निर्णय करेगा। तो ये शॉर्ट में आपराधिक विचारण की जो विरोधी प्रणाली है, adversary system of criminal justice जो इंडिया में लागू है, उसमें क्या प्रोसीजर रहेगा वो यहाँ पर बताया गया है। अभियोजन या प्रवादी दोषारोपण करेगा, मतलब जो प्रवादी है, जो पीड़ित है या जो उसकी तरफ से जो अभियोजन कर रहा है वो दोषारोपण करेगा, उसके समर्थन में साक्ष्य देगा। अगर साक्ष्य से न्यायालय संतुष्ट होता है तो न्यायालय क्या करेगा, न्यायालय आरोप विरचित करेगा, अभियोजन के आरोप सिद्ध करने होंगे, अभियुक्त को बचाव के प्रभावी अधिकार है, न्यायालय या मजिस्ट्रेट का निष्पक्ष विचारण करेगा। तो इस तरीके से हमने फेयर ट्रायल समझा है। आप इस वीडियो को कम से कम दो बार देख लीजिए और अपने प्रॉपर नोट्स बना लीजिए। नोट्स के लिए हमने आपको बताया कि ये जो पीडीएफ है ये आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। अगर आपने नहीं ज्वाइन किया तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, उस पर आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, या फिर टेलीग्राम पर law gyan वन लिख के भी आपको हमारा टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा। जो ओपन फॉर ऑल है उस पर किसी प्रकार की कोई फीस नहीं लगती है। तो निष्पक्ष विचारण का जो पूरा टॉपिक है, मुझे लगता है कि आपको थोड़ा सा टिपिकल है, बट आप अगर इसको दो बार पढ़ देखेंगे और एक बार नोट्स बना लेंगे तो आपको तैयार हो जाएगा ये पूरा टॉपिक और आपको कई जगह काम आ सकता है, कई जगह ये क्वेश्चन बनता है, इसलिए मैंने इस क्वेश्चन को ही आपको समझाया है। और आप किसी और टॉपिक पर चाहते हैं कि हम पूरा तरीके से वीडियो बनाएं, चाहे वह किसी भी सब्जेक्ट का कोई भी टॉपिक है, तो आप हमको कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। आप law gyan की एक सहायता कर सकते हैं कि आप इस वीडियो को अधिक से अधिक ग्रुप में, फेसबुक पर या फिर अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, जिससे कि हम और ज़्यादा अच्छे से अच्छे वीडियो आपके लिए ला सकें। धन्यवाद।